के अस्सेलाम आलेकों को आज विए कई आप को बताऊंगे कि अब भुद घर पर किस तरह से मेंगभ रिमूविंग कॉटन पैड्स बना सकते हैं उसके लिए आपको चाहिए कुछ इस तरह की कॉर्टन पैड्स जो कि हम मेकप रिमोविंग के लिए यूज करते हैं और इस तरह का कोई खुले मुखा जार आप कोई भी जैम का जार भी ले सकते हैं इसके लिए उसकी लिड जह है इस तरह की होनी चाहिए ताके वो सेक्योर है एक कप आपको लेना होगा पानी जो मिंडर वाटर होता है वो आप लें तो जादा अच्छा होगा उसके बाद हम लेंगे बेबी शैम्पू मेक शोर के आप कोई भी शैम्पू ना यूज करें बेबी होते हैं तो वो आपकी आखों पर नुकसान दे नहीं होते हா इसके अलावा हम लेंगे लेंगे कोकोनट ओए coconut oil ले सकते हैं या almond oil भी ले सकते हैं olive oil जो आप पर suit करता है जो आपको पसंदा आप वाला oil ले सकते हैं इस तरह के cotton pairs लेंगे हम और इसके लावा हम जो baby wipes होते हैं वो भी ले सकते हैं उनको मेकप रिमोवर यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं इस जार में डालूंगी एक कप पानी और इसमें मैंने डालना है ये coconut oil ये जो टेप टी स्पून है ये टू टी स्पून मैंने coconut oil के इस पानी में डालने हैं और ये टू टीबली स्पून इसमें डालने हैं मैंने इसमें शैंपू और oil डाला है आप मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूं ताकि वह बिल्कुल एक ही फॉर्म में आजाए और आपको इसके अंदर इस तरह से डाल देने हैं आपको बहुत जाद बहुत प्रैशर से इसको नहीं डालना नहीं तो सारे अंदर चिपक जाएंगे इस तरह से आप जितने चाहें आप डाल सकते हैं जितने भी जितना भी आपका लिक्विड है वो उसको अच्छी तरह से सो कर लें तो इस तरह से आपके जो है मेकप रिमिंग पैड्स से यार हो जाते हैं और जितना भी लिक्विड हो सारा कॉर्टन पैड्स ने एब्सॉर्ब कर लिए इसको ऐसे लिड लगा कर आप रूम टैंपरीचर पर आप रख सकते हैं और आप इसली यूज कर सकते हैं कि यह कुछ इस तरह के कॉटन पैड्स आपके पास प्रेड्ी हो जाएंगा बॉटल में से निकाले और इसको अराम से यूज कर सकते हैं मै ने बॉटल में से निकाला है अण यू बैड और अपने जू लिक्टन रिप्सटिक मैंने लगाई थी उसके उपर मैंने इसको थोड़ी ऐसे रखा और उसके बाद हलका हलका सा मैंने इसको इस तरह से मैंने इसको साफ किया तो यह बहुत ही इसली अराम से लिक्विड लिप्स्टिक उतर गई और किसी भी किसिम की कोई इरिटेशन नहीं हुई तो यह इसका रिजल्ट है I hope आपके मेरी वीडियो अच्छी लेगी होगी Thank you for watching, Allah आफिस